जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। अगला मेरा विषय है, मन चाहा वरदान प्राप्त करें, चमकाएं अपनी किस्मत। कैसे? आमतौर पर लोगों का यह प्रश्न जरूर होता है कि जब भी कोई त्योहार आता है तो गुरुजी मुझे मेरी राशि के हिसाब से यह पता नहीं है कि मुझे क्या पाठ पूजा करनी चाहिए। राशि का अर्थ मैं समझा दूं कि तीन प्रकार की राशियां होती है। एक तो ज़ोडिएक साइन, जो सन साइन होता है, जो अंग्रेज लोग मानते हैं, हमें हिंदुस्तान में वो मानने की जरूरत नहीं है। अगर आप बाहर रहते हैं तो भी आप चंद्र राशि को मानेंगे तो ज्यादा अच्छा है। यानी कि आप अपनी जन्म कुंडली खोल के देखिए, जन्म कुंडली में जन्म लग्न जहां लिखा रहता है वहां एक से बारह नंबर के घर होते हैं। जहां पर चंद्रमा लिखा होता है, कई बार च आधा लिखा रहता है, उसके ऊपर बिंदी होती है, उसमें जो नंबर होता है वो आपकी राशि है। उस राशि के अनुसार, या फिर आपको अपनी राशि नहीं पता है तो जो प्रचलित नाम है उससे जो राशि आपकी बनती है उसके अनुसार आप ये पूजा पाठ जरूर करिए। इसे आप नोट कर सकते हैं। आप सभी की जानकारी के लिए मैं आपको हनुमान जी के जयंती के दिन करने वाले बजरंग बली की पूजा पाठ और विशेष मंत्र राशि के अनुसार बताने जा रहा हूं, जिन्हें आप दोपहर दो बजकर चार मिनट से चार बजकर तीस मिनट के बीच में अगर करते हैं तो यह सबसे बढ़िया। इसके लिए आप अपने घर के पूजन कक्ष में, अगर ये समय में आप नहीं कर पाते, सुबह कर सकते हैं, रात को कर सकते हैं, घबराइए नहीं। पूजा पाठ जब मर्जी आए जब करिए, जो बता रहा हूं उस टाइम करिए, वरना मैं आपके साथ हूं, आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं एक पुण्य और पवित्र काम कर रहा हूं जिसमें हनुमान जी मेरा साथ दे रहे हैं। और जय श्री राम एक बार बोलिए इस वक्त जरूर। अब जिस दिन आप पूजा करें hanuman jayanti 31-March को, आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके ध्यान करें। सबसे पहले गणेश जी का ध्यान कर रहे हैं, फिर अपने गुरु का ध्यान करें और हनुमान जी की पूजा के लिए आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं कि मैं जो पूजा कर रहा हूं मुझे उसका पूर्ण फल मिले। अगर आप माता हैं, बहन है, पत्नी है, अपने भाई के लिए, अपने बेटे के लिए, अपने पति के लिए पूजा कर रही है या बेटी के लिए कर रही हैं, तो आप दाहिने हाथ में जल लेकर संकल्प लीजिए कि मैं ये प्रयोग hanuman jayanti के दिन अपने बेटे, पति या बह, भाई बहन किसी के लिए भी कर रहे हैं, अहम करिष्यामि करते हुए जल छोड़ दीजिए, फिर पूरा फल उनको मिलेगा जिनके लिए आप पूजा कर रहे हैं। शुरुआत करते हैं। अगर आपकी राशि मेष है तो आप चमेली के तेल के पांच दीपक प्रज्वलित करके संकट मोचन hanuman ashtak का पाठ करें। हनुमान जी को लाल गुलाल और लड्डू चढ़ाकर प्रसाद बच्चों को बांट दें। इस मंत्र का आप इक्यावन बार जाप जरूर करिए। मंत्र क्या है? जय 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 हनुमान अड़ंगी, महावीर विक्रम बजरंगी। बड़ा छोटा सा मंत्र है, जरूर करिएगा। वृषभ राशि, आप हनुमान जी की प्रतिमा को सिंदूर का चोला चढ़ाएं, धूप दीप करके प्रसाद स्वरूप सफेद पेड़े की मिठाई का भोग लगाकर hanuman chalisa का पाठ करें एवं प्रसाद सभी को बांट दें और इस मंत्र का जाप करें। जय कपीश जय पवन कुमार, जय जगवंदन शील अगारा।
मिथुन राशि, आप रामचरित मानस के अरण्य कांड का पाठ या हनुमानाष्टक संकट मोचन कवच का पाठ अवश्य करें। साथ ही गुड़ व शक्कर से बने हुए आटे के चूरमे का भोग लगाएँ और इस मंत्र का जाप करें। पवन तनय बल पवन पवन तनय बल पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना। कर्क राशि, अब हनुमान जी के समक्ष सात दीपक प्रज्वलित करके नारियल के गोटे का भोग लगाकर bajrang baan या हनुमान हनुमान जी के द्वारा जो प्राप्त किया गया दशरथ कृत शनि स्तोत्र है उसका पाठ करके प्रसाद ग्रहण करें। इस मंत्र का जाप अवश्य करें। मंत्र नोट करें। कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। सिंह राशि, आप हनुमान जी के समक्ष धूप दीप अगरबत्ती करके लाल बाहुक का पाठ करें। हनुमान जी के मंदिर में लाल पुष्प, लाल फल और लाल ध्वजा पर जय श्री राम लिखकर चढ़ाकर हनुमान बाहु का पाठ करें और इस मंत्र का जाप करें। इक्यावन बार कम से कम होना चाहिए। अंजनी उदर जन्म तुम लीन्हा, जय जयकार देव तन कीन्हा। कन्या राशि, यदि संभव हो तो पंचमुखी हनुमान मंदिर अथवा किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर पाँच दीपक प्रज्वलित करके संकट मोचन हनुमानाष्टक का पाठ करें और गुड़ रोटी का भोग लगाकर नौ वर्ष तक की कन्याओं को बांटना चाहिए। साथ ही इक्यावन बार इस मंत्र का जाप जरूर करें। बार बार स्तुति करना न, निर्मल नाम धरा हनुमाना। तुला राशि, आप हनुमान जी के समक्ष धूप दीप अगरबत्ती करके कनेर के पुष्प की माला और फल अर्पित करके रामचरित मानस सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें और इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करना चाहिए। सुनत कपि बचन अति हरसाने, रवि रथ ग्रसा लाल फल माना। वृश्चिक राशि, आप हनुमान जी के समक्ष सात दीपक प्रज्वलित करके लाल रंग के फल चढ़ाकर bajrang baan का पाठ करें और इस मंत्र का इक्यावन बार जाप उसके बाद अवश्य करें। मिले राम ले पवन कुमारा, अति आनंद समीर दुलारा। धनु राशि, जिन्हें साढ़े साती भी चल रही है, आप हनुमान मंदिर में जाकर धूप दीप अगरबत्ती करके पीले हजारे के पुष्प या पीले पुष्प की माला चढ़ाएँ एवं खीर का भोग hanuman ashtak का पाठ करें और इक्यावन बार इस मंत्र का उसके बाद जाप करें। सीता चरण शीश तीन नावा, अजर अमर कर आशीष पावा। मकर राशि, हनुमान जी के समक्ष धूप दीप अगरबत्ती करके गुड़ चने का भोग लगाकर बंदरों को बांट दें और बाहुक यानी हनुमान बाहुक या किष्किंधा कांड का पाठ अवश्य करें। इस मंत्र का इक्यावन बार जाप उसके बाद करें। सिया सुधि ले पुण्य फिर आए, रामचंद्र के पद सिर नाए। कुंभ राशि, आप हनुमान प्रतिमा के समक्ष घी के इक्कीस दीपक प्रज्वलित करके चूरमे का भोग लगाकर सभी को वितरित कर दें और रामचरित मानस सुंदरकांड या हनुमानाष्टक का पाठ करें। साथ ही इस मंत्र का इक्यावन बार जाप उसके बाद जरूर करें।
बंदी परे सुमिर हनुमाना, गंदा गौ ले चल बलवाना। मीन राशि, आप हनुमान जी के समक्ष ग्यारह मिट्टी के घी दीप, घी के दीपक प्रज्वलित करके मीठी रोटी का भोग लगाकर bajrang baan, रामचरित मानस, उत्तरकांड का पाठ करके प्रसाद सभी को वितरित वितरित करते हैं और उसके बाद इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करें। मंत्र नोट करें, संकट रहे न एक रति को, ध्यान धरे हनुमान जति को। तो यह तो थे राशि के अनुसार हनुमान जी को प्रसन्न करने के छोटे छोटे उपाय। अब मैं आपको कुछ विशेष चमत्कारिक साधनाएं बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने जीवन को अजर अमर बना पाएंगे। बोलिए एक बार जय श्री राम।
नवदुर्गा शक्ति साधना। हमारा जीवन हजारों बाधाओं से घिरा हुआ है, ना चाहते हुए को प्रसन्न कर पा one two four three two six two five, nine eight two nine zero two double six two five, eight nine double five eight nine double six two five.